नमस्कार, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड, आज हम पढ़ते हैं कॉम्पिटिटिव साइंस सीरीज में एक और महत्वपूर्ण टॉपिक को। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि कॉम्पिटिटिव साइंस में हम उन महत्वपूर्ण एरियाज को कवर करते हैं जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जिनका संबंध हम general science, environment and science and technology से रहता है, उन सभी सेगमेंट को यहाँ पे कवर करने का प्रयास करते हैं। इसी श्रृंखला में आज हम जनरल साइंस से रिलेटेड और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट को कवर करने वाले हैं, दैट इज है वैक्सीनेशन प्रोग्राम, यानी टीकाकरण को लेकर। तो यहाँ पर इस कॉम्पिटिटिव सीरीज में जैसा कि आप सभी को पता होगा कि हम इसे थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, आपके लिए ज्यादा हेल्पफुल हो, सो that कि हम इसमें ट्रिक्स, एमसीक्यूज, मोटिवेशन और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को भी कवर कराते हैं ताकि आपको बेहतर से बेहतर इसका जो है लाभ मिल सके। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम को, जिसमें कि हम कैसे भारत में इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम स्टार्ट हुआ था और किस प्रकार ये श्रृंखला आगे अभी बढ़ रही है। और प्रेजेंट सिनेरियो में अगर आप देखेंगे तो हमारे पास बहुत ही एक्सटेंसिव, आ, वैक्सीनेशन प्रोग्राम अभी क्या है वो रनिंग है, that is a mission Indradhanush programme, जिसमें कि हम देखेंगे कि डिफरेंट टाइप के डिसीज को किस प्रकार यहाँ पर कवर किया गया है। आइए इसे समझते हैं। भारत में टीकाकरण को समझने के लिए सबसे पहले हमको यह समझना होगा कि इसका रूट कहां पर है, इसकी जड़ कहां है, कहां से पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया में आजादी के बाद भारत में अलग-अलग जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम स्टार्ट किया गया था और किस प्रकार ये आगे बढ़ता चला गया, इस चीज की पूरी जर्नी को आप समझ पाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं उस इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के शुरुआती बिंदु को लेकर। तो यहां पर याद रखें, पहली बार भारत में आधिकारिक तौर पर इम्यूनाइजेशन का बिगेस्ट प्रोग्राम स्टार्ट किया गया, जिसे कहा गया सार्वभौमिक, सार्वभौमिक यानी कि यूनिवर्सल टीकाकरण कार्यक्रम, सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम ये स्टार्ट किया गया था कौन से वर्ष में? 1978 में। तो ये आपके लिए नई चीज है कि 1978 में पहली बार भारत सरकार के द्वारा extensive programme on immunisation, extensive programme या एक्सपांडेड प्रोग्राम ऑन इम्यूनाइजेशन 1978 में स्टार्ट किया गया, जिसका लक्ष्य था कि भारत में उस समय, तत्कालीन समय में बहुत सारे जो डिसीज थे उसको इरेडिकेट करने के लिए, उसका उन्मूलन करने के लिए यहां पर ये प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था। याद रखना, अभी पोलियो से लेके जितने भी अलग-अलग डिसीज हैं ये सब स्कैटर्ड वे से थे, ये सब बिखरे हुए थे। इसे बाद में एक जगह इंटीग्रेटेड मॉड्यूल में लाया गया और बाद में हम पल्स पोलियो प्रोग्राम जैसे बहुत सारे अलग-अलग वैक्सीनेशन प्रोग्राम को रन किए। तो ये बात ध्यान रखिए, इसे ईपीआई कहा गया, एक्सपांडेड प्रोग्राम ऑन इम्यूनाइजेशन।
इसके बाद ये आगे चलता रहा था, चल रहा था, चल रहा था। 1985 में इसे क्या किया गया, फिर से अमेंड किया गया और कहा गया कि अब इसे हम क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम कहेंगे। यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम यानी कि सार्वभौमिक प्रतिरक्षण कार्यक्रम। तो इसे भी यहां पर लिखेंगे सार्वभौमिक, सार्वभौमिक प्रतिरक्षण, प्रतिरक्षण कार्यक्रम कहेंगे। ये क्या है, लॉन्च किया गया 1985 में, जिसका उद्देश्य था कि 12 अलग-अलग डिसीज को एक जगह इकट्ठा किया गया, एक जगह गैदर किया गया, इंटीग्रेटेड एकीकृत किया गया और उसके बाद इन सभी 12 डिसीज को इरेडिकेट करने के लिए इस इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम को लॉन्च किया गया 1985 में। याद रखना, अभी भी हम जिस चीज की बात करने वाले हैं, अभी पोलियो के बारे में मैं बात करूंगा, तो पोलियो अभी भी क्या देख रहे हैं कि वो स्कैटर्ड वे में यहाँ पे बिखरा हुआ है, एक ही जगह वहां पर वो आ, लाइक इसमें शामिल नहीं है। यानी कि यहां पर इसको दूसरे तरीके से ऐसे समझेंगे कि ये यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम जो है ये सभी लोगों के लिए अनिवार्य रूप से नहीं था कह सकते हो, क्योंकि उस समय ऐसा कोई एक्सटेंसिव प्रोग्राम नहीं था कि रूरल लेवल पे हम चैनलाइज तरीके से करके सबको क्या इम्यूनाइज कर सके। तो बाद में देखा गया, स्टडी किया गया कि पोलियो जैसे भयंकर लाइक मतलब एक दुर्लभ प्रकार की जो है डिसीज जो है भारत में फैल रही थी और इसकी संख्या लगातार बढ़ रही थी। तो उसके बाद एक्सपर्ट ने यह रेकमेंड किया कि वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में, वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में 1995 में पहली बार क्या लाया गया था, पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम लाया गया था। उन्नीस सौ पंचानवे में पहली बार ये लाया गया पल्स पोलियो कार्यक्रम लाया गया था कि शून्य से पांच वर्ष तक के बच्चों को दिसंबर जनवरी के महीने में क्या है ये पल्स पोलियो की दो बूंद जो है पिलाना ये आवश्यक था। बाद में उसको एक वो सघन रूप ले लिया गया, कैसे आगे लेगा अब उस चीज को समझेंगे। तो ये 1985 से स्टार्ट हुआ ये जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम लगातार चल रहा था वर्ष आते आते 2013 तक, वर्ष 2013 तक ये इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम चल रहा था, जिसका लक्ष्य था कि 12 अलग-अलग जो है रोगों को यहां पर उससे लड़ने के लिए हम इम्यूनाइज कर रहे थे, जिसमें कि पोलियो भी अब शामिल हो चुका था उन्नीस सौ पंचानवे से। और उसके पहले अगर बात करें तो पोलियो जो है आवश्यक सबके लिए नहीं, अनिवार्य नहीं था, आवश्यक तो था ही, अनिवार्य नहीं था। बाद में पल्स पोलियो कार्यक्रम के थ्रू इसे अनिवार्य कर दिया गया।
उन्नीस सौ पंचानवे के बाद चीजों को समझते चले, यहाँ पर वर्ष 2014 का वो समय आता है जब यहाँ पर लॉन्च किया जाता है, इसे कहते हैं मिशन इंद्रधनुष। क्या कहते हैं? मिशन इंद्रधनुष इस समय लॉन्च किया जाता है। तो इसे लिखेंगे यहाँ पर मिशन इंद्रधनुष। तो इंद्रधनुष में जैसे क्या होते हैं, सात रंग होते हैं। तो मिशन इंद्रधनुष में सबसे पहले फोकस किया गया कि यूआईपी के में जो छूट गए रोग हैं या छूट गए लोग हैं या पर्टिकुलरली जो रूरल बेल्ट हैं, ग्रामीण क्षेत्र हैं, उन क्षेत्रों को विशेष रूप से ध्यान दिया गया। भारत की केवल 82 डिस्ट्रिक्ट, बयासी जिलों को ही, जबकि पता है कि 600 से भी ज्यादा क्या डिस्ट्रिक्ट हैं जैसे, तो यहाँ पर बयासी जिलों पर एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे इसे स्टार्ट किया गया कि मिशन इंद्रधनुष का, का संबंध होगा कि सात महत्वपूर्ण रोगों को क्या है उनको इरेडिकेट करने के लिए इसको विशेष रूप से मिशन इंद्रधनुष में शामिल किया गया। यूआईपी भी चल रहा था और उसी के अंतर्गत मिशन इंद्रधनुष भी चल रहा था। ये कब स्टार्ट किया गया? तो एक्चुअल में इसका दो डेट आपको देखने को मिलेगा। वर्ष 2014 में स्टार्ट किया गया और 15 में इसे इसे एग्जीक्यूट किया गया, लॉन्च किया गया 14 में, बाद में 15 में इसे एग्जीक्यूट किया गया। याद रखना कि ये वही वर्ष था 2014 जब हम बात करते हैं कि इसमें भी पोलियो को शामिल किया गया था, क्योंकि पीपीआई तो चल ही रहा था, तो पीपीआई यानी कि पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में इसको शामिल किया गया था। और भारत पोलियो मुक्त राष्ट्र कब बना? 2014 में बना। और ये कब स्टार्ट किया गया था? उन्नीस सौ पंचानवे में polio, pulse polio programme start किया गया था और 2014 के आते आते हम देखते हैं यहाँ पर भारत पोलियो फ्री नेशन बन गया। आपको याद होना चाहिए कि भारत में आखिरी बार जो है पोलियो का केस जो देखा गया था वेल्लोर में देखा गया था, उसके बाद नहीं देखा गया। अब भारत क्या है, like a polio free nation है, ये बात ध्यान रखें। नाउ अब देखिए पल्स पोलियो प्रोग्राम, उसके बाद मिशन इंद्रधनुष प्रोग्राम, इसके बाद देखेंगे मिशन इंद्रधनुष के थ्रू जो सात आपके डिसीज थे इसकी संख्या वर्तमान में कितनी हो गई है, बारह रोगों को अब इसमें कवर किया जाता है, जिसका उल्लेख मैं अभी आगे करूँगा। ठीक है, अब ये मिशन इंद्रधनुष प्रोग्राम का ये फर्स्ट पॉइंट था। अब मिशन इंद्रधनुष पॉइंट टू, टू पॉइंट जीरो इसे कहेंगे। दूसरा पॉइंट क्या हो जाएगा, मिशन इंद्रधनुष, मिशन इंद्रधनुष 2.0। ये कब लॉन्च किया गया? तो वर्ष 2019-20 में, 2019 और 20 में ये क्या किया गया था, मिशन इंद्रधनुष प्रोग्राम लॉन्च किया गया था। अब इसके तहत ये 12 रोगों को क्या है, कवर किया गया। ये 12 जो डिसीज है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कभी भी पूछा जा सकता है। इसका लक्ष्य क्या था? एक इसका दो इंपॉर्टेंट लक्ष्य था। पहला तो 12 डिसीज को शामिल किया गया और इसे क्या है कहा, लक्ष्य रखा गया कि आने वाले वर्षों में हम 90 प्रतिशत, वर्ष 2020-22 तक आते आते 90 प्रतिशत लोगों को हम इम्यूनाइज कर देंगे, या कह सकते हैं कि जितने भी टारगेट ऑडियंस हैं, यानी जो भी लक्ष्य हमको हासिल करना है कि वर्ष 2022 तक 90 प्रतिशत का वैक्सीनेशन लक्ष्य रखा गया। और दूसरा पॉइंट था, देखिए उन्नीस सौ पंचानवे से 2020 तक जाएंगे तो पल्स पोलियो प्रोग्राम के कितने वर्ष पूरे हो जाएंगे, 25 वर्ष पूरे हो जाएंगे। तो वर्ष 2022 में, वर्ष 2020 में पल्स पोलियो प्रोग्राम के 25 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में ये लक्ष्य रखा गया कि हम आने वाले वर्षों में वर्ष 2022 तक 90 प्रतिशत क्या है वैक्सीनेशन का लक्ष्य रखेंगे। तो इसका दोनों का संबंध है। इसको एक क्या है मोटिवेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, प्रोत्साहन के पॉइंट ऑफ व्यू से कहा गया कि भारत अभी पोलियो फ्री नेशन तो है, लेकिन अभी भी हम उसे हल्के में नहीं ले सकते क्योंकि हमारा पड़ोसी देश अफगानिस्तान, पाकिस्तान में अभी भी आ, लाइक पोलियो के केसेस मिलते हैं और वो आसानी से क्या है यहाँ पर आ सकती है। पोलियो के बारे में आगे मैं बताऊंगा, उसके बारे में कुछ बेसिक फैक्ट, लेकिन फिलहाल यहाँ पर इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम को फिनिश करते हैं। अब देखिए, अब आया कोविड का फेज। ये वो फेज था जब कोविड का फेज चल रहा था, तो mission Indradhanush programme, mission Indradhanush 3.0 यहां पर लॉन्च किया गया। ये लॉन्च करने का उद्देश्य ये था कि कोविड में जो छूट गए लोग हैं, कोविड में देखो, कोविड में जो छूट गए टारगेट ऑडियंस हैं, यानी कि जो लक्षित समूह है, उनको यहां पर विशेष रूप से क्या किया गया, फोकस किया गया। क्योंकि पैंडेमिक सिचुएशन में लॉकडाउन था, बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी, वहां तो कोविड वैक्सीन को लेकर ये सब प्रॉब्लम्स हो रही थी, यानी कि उस चीज को हम फेस कर रहे थे। तो उस समय बाकी इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम को लोग भूल गए थे, कह सकते हो, क्योंकि बाकी चीजें एग्जीक्यूट नहीं हो पा रही थी, क्योंकि पूरा भारत क्या, पूरा विश्व जो है कोविड की चपेट में था। तो मिशन इंद्रधनुष 3.0 का उद्देश्य क्या था कि कोविड के दौरान छूट गए लक्षित समूहों को इम्यूनाइज करना। ये बात ध्यान रखेंगे, ठीक है, क्लियर हुआ। तो अब ये चीज समझ में आई। अब दो हज़ार, 2022 में मिशन इंद्रधनुष, मिशन इंद्रधनुष 4.0 लॉन्च किया जा चुका है। 4.0 ये लॉन्च किया गया है वर्ष 2022 में। अब क्या है, वो जो लक्ष्य था ना, 90% लक्ष्य, 90% इम्यूनाइजेशन लक्ष्य जो है हासिल करने का हमारा जो लक्ष्य रखा गया है, इस लक्ष्य को अभी भी हम हासिल नहीं कर सके हैं, है ना। तो यहां पर याद रखना मिशन इंद्रधनुष 4.0, ठीक है, मिशन इंद्रधनुष 4.0 का जो लक्ष्य है कि हम यहां पर 90 परसेंट जो है लाइक इस इम्यूनाइजेशन लक्ष्य को हासिल करेंगे। ठीक है, ये हमारा लक्ष्य था और अभी हम वर्ष 2023 में तो हम अभी भी इसको फोकस करके रखे हुए। ठीक है, ये बात आप सभी को समझ में आई। तो ये बेसिकली क्या है, इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम का क्या है, इंपॉर्टेंट क्रक्स है। अब मैं यहां पर वो 12 डिसीज की बात करूंगा। तो 12 डिसीज के पहले जो मिशन इंद्रधनुष लॉन्च किया गया था, तो शुरुआत में जो है ये सात डिसीज को कवर किया गया था। ये सात डिसीज को कवर किया गया था, जिसमें टिटेनस था, पोलियो था, टीबी यानी कि तपेदिक भी कहते हैं इसे, है ना, खसरा यानी मीजल्स, डिप्थीरिया, कुकुर खांसी यानी वुफिंग कफ या काली खांसी भी कहते हैं, और हेपेटाइटिस बी को शामिल किया गया था। ये शुरुआत वाला था, ठीक है। और इसके बाद जब हम इसका एक्सटेंसिव प्रोग्राम देखते हैं, ये इसका प्रेजेंट सिनेरियो है 2023 में। तो कितने प्रकार के डिसीज को इस मिशन इंद्रधनुष में इंक्लूड किया गया है, तो 12 डिसीज हैं। और ये 12 डिसीज को मैंने जैसे यहाँ पे जो येलो कलर के हैं, जिसमें डिप्थीरिया, काली खांसी, polio, TB, hepatitis B, tetanus और ये मीजल्स, ये पहले सेवन थे। जो पहले मिशन इंद्रधनुष में सात थे शुरुआत में टारगेट रखा गया था, तो बाद में इसको बढ़ा के क्या कर दिया गया, इसमें मेनिंजाइटिस जो एक ब्रेन डिसीज है, मस्तिष्क से रिलेटेड डिसीज है, न्यूमोनिया जो क्या है एक प्रकार का निमोनिया किसके कारण होता है, एक प्रकार का जो है फंगल डिसीज है, है ना, तो इसे भी शामिल किया गया। इसके अलावा rota virus vaccine, pneumococcal conjugate vaccine और यहां पर खसरा रुबेला वैक्सीन को भी इसमें शामिल किया गया। इस रोग को भी इरेडिकेट करने के लिए इनके भी वैक्सीन दिए जाने लगे। बीच में यहां पर देख रहे हैं नाइन्थ और टेंथ नंबर में haemophilus influenza type B, haemophilus haemophilus influenza type B और जापानी इन जापानीज इंसेफेलाइटिस, ये जो है केवल क्या है, ये क्या है, ऑप्शनल है। ऑप्शनल कहने का मतलब ये देश में क्या है, किसी विशेष क्षेत्र में ही, देश के कुछ चुनिंदा जिलों में ही इसे क्या है, इसे मिशन इंद्रधनुष के थ्रू इसे अडॉप्ट किया गया है, मतलब इसे शामिल किया गया है ताकि इम्यूनाइजेशन इसका भी हो सके। खासकर जापानीज इंसेफेलाइटिस यूपी के बहुत ही जिलों में क्या है, बहुत ही लाइक महामारी वाले कंडीशन में है, वहां पर लाइक बेसिकली इसे विशेष तौर पे लगाया जाता है। लेकिन पूरे भारत में ये ट्वेल्व वैक्सीनेशन प्रोग्राम नहीं होते, दस तो पूरी तरह से होते हैं, ये दो जो देख रहे हैं ये केवल एक चुनिंदा जिलों के लिए है। I hope ये बातें समझ में आई। अब मैं जिसकी बात कर रहा था, थोड़ा पोलियो के बारे में बात कर लेते हैं। पोलियो बेसिकली किसके कारण होता है, तो एक ग्रीक वर्ड है एक्चुअल में पोलियोमाइलिटिस। तो पोलियोमा वायरस या पोलियोमाइलिटिस वर्ड वायरस के कारण होता है। ये ह्यूमन बॉडी के कौन से सिस्टम को प्रभावित करता है? तो हमारा स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड या मेरु रज्जु को प्रभावित करता है, जिसमें कि वो रिलेटेड ऑर्गन क्या हो जाता है, पूरी तरह से कहना चाहिए हम पंगु हो जाते हैं, यानी कि कहना चाहिए कि वह अचल हो जाता है। चाहे हाथ हो, पैर हो, अलग-अलग रीजन जो है वहां पर वो जो ऑर्गन्स है वो बिल्कुल डेवलप नहीं कर पाता, चलने फिरने में दिक्कत होती है। तो ये किस किस ऑर्गन को प्रोवाइड करता है? स्पाइनल कॉर्ड को करता है। पता है हमारे बॉडी में कितने ग्राम का स्पाइनल कॉर्ड होता है? इसका वेट होता है 35 ग्राम, ठीक है। जबकि ब्रेन का वेट कितना होता है? 1400 से 1500 ग्राम, डेढ़ किलो के आसपास, जो ह्यूमन बॉडी का लगभग लगभग दो परसेंट के आसपास होता है वेट का, ठीक है। तो ये पोलियो पोलियोमा वायरस के कारण होता है या पोलियोमाइलिटिस वायरस के कारण होता है, जो हमारे नर्वस सिस्टम के स्पाइनल कॉर्ड को प्रभावित करता है। साथ ही साथ आप लोग को याद रखना होगा, पहली बार किनको पोलियो वैक्सीन दिया गया? तो जोनस साल्क, जोनस साल्क को सबसे पहले पोलियो वैक्सीन दिया गया। भारत में पोलियो इरेडिकेट कब हुआ है? वर्ष 2014 में पोलियो मुक्त राष्ट्र बन चुका है डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंगली, ठीक है। ये बात ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नाउ आगे बात करते हैं हम कि इसमें और क्या चीजें समझी जा सकती है। तो हम आने वाले वर्षों में 2024-25 तक हम क्या है, टीबी का उन्मूलन का भी लक्ष्य रखे हुए हैं। प्रेजेंट सिनेरियो में 2017 की हेल्थ पॉलिसी में इसके अलग-अलग लक्ष्य रखे गए थे, लेकिन उसको फिर से बाद में अमेंड कर दिया गया, ठीक है। तो ये बात ध्यान रख लेना। तो ये होता है, ये है बेसिकली आपका इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम। अब एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना कि वर्ल्ड का बिगेस्ट इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम कब लॉन्च किया गया था? तो कोविड वैक्सीनेशन जो था ना हमारा, कोविड वैक्सीनेशन यानी कि सार्स कोव टू वायरस के कारण कोरोना, जिसे हम कोरोना वायरस कह देते हैं, उसका एक्चुअल नाम क्या है? SARS CoV two, severe acute respiratory syndrome और कोव टू। तो ये क्या है बेसिकली आपका सार्स कोव टू, ये है कोविड वायरस का नाम। और इस कोरोना वायरस के अगेंस्ट में भारत नहीं पूरी दुनिया का सबसे बड़ा बिगेस्ट इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम भारत में वर्ष 2021 में लॉन्च किया गया था। ये बात याद रखिएगा। ये है आपका बेसिकली इम्यूनाइजेशन से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण कंसेप्ट। आई होप ये बातें आपको समझ आई होगी, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं आज के सेशन का एक इंपॉर्टेंट ट्रिक। तो आज हम समझेंगे इस कॉम्पिटिटिव साइंस सीरीज में एक इंपॉर्टेंट ट्रिक। तो ट्रिक ऑफ टुडेज सेशन, तो ट्रिक क्या याद रखेंगे, जैसे कि हमारे एलिमेंट्री कैनाल से रिलेटेड है, हमारे आहार नाल से रिलेटेड एक ट्रिक है जो आपको अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, आहार नाल या एलिमेंट्री कैनाल। तो यहां पर आप सभी को पता होगा यहां पर जो फूड का हमारा ट्रैक्ट होता है, पहले कहां होता है? बक्कल कैविटी, यानी कि मुख गुहा में जाती है, मुख गुहा में फूड जाता है। इसके बाद कहां पे जाता है? ईसोफेगस में जाता है, ईसोफेगस में जाता है, या फिर इसे कहा जाता है, इसे कहा जाता है ग्रास नली, इसे कहा जाता है ग्रास नली। इसके बाद ये कहा जाता है फूड आपका स्टमक में जाता है, स्टमक में जाता है या फिर आमाशय में जाता है। और इसके बाद यहां पर स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है फूड, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है, यानी कि छोटी आंत में फूड जाती है, छोटी आंत में फूड जाती है। इसके बाद लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है, यानी कि बड़ी आंत में फूड जाती है। तो यहां पर आप लोगों को आज मैं ट्रिक ये बताने वाला हूं कि जैसे ये फूड का ट्रैक्ट है, भोजन का मार्ग है, अगर आपको पूछा जाता है तो तीन इंपॉर्टेंट चीजें यहां से पूछी जाती हैं कि आमाशय का अग्र, मध्य और पश्च भाग क्या है। आमाशय का अग्र, मध्य और पश्च भाग क्या है, यानी कि एंटीरियर, मिडिल और पोस्टीरियर पार्ट क्या है। तो यहां पर आप लोगों को बता दूं, इसका ट्रिक भी याद रख लेना क्योंकि एग्जाम में ये पूछा जाता है। अग्रभाग को कहा जाता है कार्डियक, क्या कहा जाता है? कार्डियक। मध्य भाग को का क्या जाता है? यहां पर फंडिक, और इसका प्लूरल फॉर्म क्या होता है? फंडस होता है। तो ये है फंडिक, ठीक। और तीसरा पार्ट होता है, ये होता है आपका पाइलोरिक, पाइलोरिक ये तीसरा पार्ट होता है। तो इसको अग्र मध्य पश्च को याद रखने का तरीका क्या है, अक्सर आपको एग्जाम में ये कंफ्यूज करेगा, ठीक है, क्योंकि यहां पर अग्र मध्य पश्च को एंटीरियर मिडिल पोस्टीरियर को अलग अलग डिफिकल्ट नाम से देगा। तो आप लोगों को याद रखना, इसका स्टार्टिंग वर्ड देखिए, कार्डियक का सी, फंडिक का एफ और पाइलोरिक का पी। तो अल्फाबेटिकल मेथड में जाइए, अग्र मध्य पश्च आपको समझ में आ जाएगा। जो अल्फाबेट में पहले आ रहा है तो वो सी, बीच में आ रहा है एफ और पी आ रहा है बाद में। भाई अल्फाबेटिकली पहले सी आता है, फिर एफ आता है, पी बाद में आता है कि नहीं? तो जो सबसे बाद में है तो वो पाइलोरिक है, जो सबसे पहले है वो क्या है? कार्डियक है, बीच में जो आता है वो मिडिल पार्ट है। बात समझ में आई, ठीक है। इसके अलावा आप यहां पर भी सेम चीजें कर सकते हैं, लेकिन इसका ट्रिक थोड़ा सा अलग है। इसका ट्रिक जैसे कि इसका अग्रभाग को क्या कहा जाता है, तो यहां पर है ना, यहां पर ड्यूडेनम, ड्यूडेनम इसका अग्रभाग को कहा जाता है, ठीक है। इसके अग्रभाग को ग्रहणी कहा जाता है, ग्रहणी, ग्रहणी या ड्यूडेनम। मध्य भाग को क्या कहा जाता है, ड्यूडेनम के बाद जेजुनम या जेजेनम, है ना। तो जेजुनम यहां पर मैंने कह दिया मध्यांत्र, और तीसरा होता है कि ये क्या होता है आपका इलियम, या फिर इसे क्षुद्रांत कहा जाता है। ठीक है, तो इसका अग्र मध्य पश्च याद रखना है। कई बार क्या ड्यूडेनम दे देगा, जेजुनम देगा, इलियम दे देगा, तो आप यहां याद रख सकते हैं। इसका ट्रिक है स्मॉल डी जे आई। आपके यहां पार्टी हो रही है और आप डीजे मंगाए हैं, लेकिन इस बार क्या है, पार्टी वगैरह में क्या जनरली होती है कि बड़ी डीजे मंगाई जाती है, लेकिन इस बार आपके यहाँ बर्थडे पार्टी है तो आप स्मॉल डी जे आई कह रहे हैं। तो स्मॉल मतलब small intestine, D J I duodenum, jejunum, ileum, ग्रहणी, मध्यांत्र और क्षुद्रांत, तो इसे भी अग्र मध्य पश्च को इस प्रकार याद रख सकते हैं। आई होप ये आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, पास्ट ईयर के व्यापम पीएससी के रियल क्वेश्चंस हैं, तो कभी इसे कंफ्यूज मत रहिएगा। यहाँ अल्फाबेटिकल मेथड यूज करिए कि जो अल्फाबेट में पहले आ रहा है वो आगे, जो बाद में आ रहा है वो पीछे, यानी पोस्टीरियर। यहाँ पर कह रहे हैं कि स्मॉल डीजेआई, तो स्मॉल इंटेस्टाइन में ड्यूडेनम, जेजुनम और इलियम जो है अग्र मध्य और पश्च भाग है। आई होप ये बातें सबको क्लियर हुई होंगी। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में कुछ नए और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thank you so much, have a nice day.